दोस्तों, लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ कुल्फ़ी प्रीमिक्स रेसिपी शेयर की थी, जिसमें से हमने मटका कुल्फ़ी बनाई थी और मलाई कुल्फ़ी बनाई थी। तो आज हम उसी प्रीमिक्स का यूज़ करके रोल कट आइसक्रीम भी बनाएंगे। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है। शायद बहुत सारे फ्रेंड्स ने वो रेसिपी ना देखी हो, तो यहाँ पर मैं प्रीमिक्स रेसिपी को रिपीट कर देती हूँ। तो कुल्फ़ी प्रीमिक्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बड़े आकार के तीन ब्रेड लिए हैं। अगर आपके पास छोटी साइज़ का ब्रेड हो तो आप यहाँ पर पाँच ब्रेड का यूज़ कर सकते हो। और इसकी हमें साइड्स निकालने की ज़रूरत नहीं है। बिना साइड्स निकाले हम छोटे छोटे टुकड़े करेंगे और इसे हम पीस लेंगे, क्योंकि अगर हम साइड्स निकाल देंगे तो भी हमें इस ब्रेड क्रम्स को गोल्डन होने तक सीखना है, तो फिर साइड्स निकालने की क्या ज़रूरत है। तो बस ऐसे ही हम पूरे ब्रेड का यूज़ करेंगे। अब इसे हम पीस लेंगे। अब पीसे हुए ब्रेड को हम सीख लेंगे। तो इसे हमें ड्राई रोस्ट करना है और लगातार चलाते हुए हम इसे धीमी आंच पर सीख लेंगे। तो जब लगे कि ब्रेड का कलर चेंज हो गया है और ये क्रिस्प भी हो गए हैं, तब तक हमें इसे सीखना होगा। तो यहाँ पर हमारे ब्रेड क्रम्स बिल्कुल क्रिस्प हो गए हैं। तो इसे हम गैस से उतार लेंगे और बिल्कुल ठंडा होने देंगे। अब हम चीनी को कैरेमलाइज़ करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पौना कप चीनी ली है। तो इसे हम नॉनस्टिक पैन में इस तरह से फैला कर रख देंगे और गैस की आंच धीमी रखेंगे। अब इसे हमें चलाने की ज़रूरत नहीं है। तो चीनी मेल्ट होने लगे तब तक हम इसे ऐसे ही रहने देंगे। तो थोड़ी ही देर में चीनी इस तरह से मेल्ट होने लगेगी और तब हम इसे चलाएंगे। अब लगातार चलाते हुए हम इसे पकाएंगे। तो चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो जाए तब तक हमें इसे पकाना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि चीनी मेल्ट भी हो गई है और कलर भी बहुत ही अच्छा आया है। तो इसे हम गैस से उतार लेंगे और इसे इकोबेक पेपर पर निकाल लेंगे। तो वैसे तो इकोबेक पेपर का हम बेकिंग के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन कुकिंग में भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। ये हेज़ल फ्री और बहुत ही यूज़फुल है और इको फ्रेंडली है और ग्रीस प्रूफ है। तो यहाँ पर हमें तेल वगैरह कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो चीनी हमने जो कैरेमलाइज़ की है इसे हम ठंडा होने के बाद आसानी से निकाल सकते हैं। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप चाहे तो आसानी से ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हो। तो इसे हम चार से पाँच मिनट ऐसे ही रहने देंगे। तो पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हो कि ये अच्छे से सेट हो गई है और इकोबेक पेपर की वजह से हम इसे आसानी से निकाल सकते हैं। अब इसके हम छोटे छोटे टुकड़े करेंगे ताकि हमें इसे पीसने में आसानी रहे।
अब हमने जो ब्रेड क्रम्स को रोस्ट किया था, वो सभी मिलाकर एक कप हुए हैं तो इसे हम मिक्सी जार में डालकर महीन पीस लेंगे। तो अगर हम रोस्ट करने के बाद इस तरह से पीसेंगे तो हमारे जो ब्रेड क्रम्स है, इसे हम बिल्कुल पाउडर की तरह पीस पाएँगे। अब हमने जो चीनी को कैरेमलाइज़ किया था, उसे भी हम मिक्सी जार में डाल देंगे और महीन पीस लेंगे। तो इस तरह से हमें बिल्कुल बारीक पीसना होगा। अब इसे भी हम ब्रेड क्रम्स के साथ ऐड करेंगे। तो हमने जो चीनी को कैरेमलाइज़ करके ये पाउडर बनाया है, इसको हवा तुरंत लग जाती है तो इसमें तुरंत गट्ठे होने शुरू हो जाते हैं। तो जब आपके साथ ऐसा हो तो आप टेंशन मत लेना, क्योंकि ये बिल्कुल नेचुरल है। अब उसी के साथ हम दो कप मिल्क पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। आधा कप पीसे हुए ड्राई फ्रूट्स भी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर काजू बादाम और पिस्ता को पीस लिया था तो वो भी ऐड करेंगे। अब तीन चम्मच इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। एक टीस्पून इलायची पाउडर और कुछ धागे केसर के ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमारा कुल्फ़ी बनाने के लिए प्रीमिक्स रेडी है। देखा ना दोस्तों, कुल्फ़ी प्रीमिक्स बनाना कितना आसान है और इसे हम घर पर मिलने वाली आसान सी सामग्री के साथ बना सकते हैं और आप इसे फ्रीज़ में लंबे समय तक स्टोर कर सकते हो, क्योंकि हमने ब्रेड को भी रोस्ट किया था तो इसे हम लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। तो इसे हम ड्राई फ्रूट्स और केसर के धागों से गार्निश करेंगे। तो यहाँ पर हमारा प्रीमिक्स रेडी है। अब इसी प्रीमिक्स का यूज़ करके हम रोल कट आइसक्रीम बनाएँगे। तो इसके लिए हम पैन में ढाई कप दूध लेंगे। तो दूध मैंने फुल फैट लिया है। अब उसी के साथ हम डेढ़ कप प्रीमिक्स ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब लगातार चलाते हुए इसे पका लेंगे। तो जैसे ही मिश्रण उबलने लगेगा, वो गाढ़ा हो जाएगा, तब हम गैस बंद कर देंगे और गैस बंद करने के बाद इसे थोड़ी देर चलाते रहेंगे। जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा, वैसे वैसे ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ठंडा होने के बाद हमारा मिश्रण गाढ़ा हो गया है और जब ये रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा तब इस तरह से बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा और तब हम इसे मिक्सी जार में निकाल लेंगे और बिल्कुल महीन पीस लेंगे। अब हमें अलग अलग फ्लेवर में रोल कट आइसक्रीम बनानी है तो इसे हम तीन भाग में डिवाइड कर लेंगे। तो वैसे तो प्रीमिक्स बनाते समय हमने इसमें इलायची और केसर ऐड किया हुआ है। तो जब हमें अलग अलग फ्लेवर की ये रोल कट आइसक्रीम बनानी हो तो अगर हम प्रीमिक्स में फ्लेवर ऐड नहीं करेंगे तो भी चलेगा और इस तरह से मिश्रण को पीसने के बाद भी अगर फ्लेवर ऐड करेंगे तो भी चलेगा। लेकिन मैंने बना लिया था तो फिर वही यूज़ किया है। और वैसे भी हम रोज़ फ्लेवर और पिस्ता फ्लेवर बनाने वाले हैं तो इसमें केसर और इलायची का फ्लेवर भी अच्छा लगता है। तो रोज़ फ्लेवर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर रोज़ सिरप ऐड किया है। आप चाहे तो रूह अफ़ज़ा भी ऐड कर सकते हो। तो कलर मुझे थोड़ा सा लाइट लग रहा था तो मैंने एक बूंद पिंक जेल कलर ऐड किया है।
जो हम केक बनाने के लिए यूज़ करते हैं, ये वही जेल कलर है। और ये सब आपको बेकिंग मटेरियल मिलता हो, ऐसी कोई भी शॉप में आसानी से मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमारा रोज़ फ्लेवर रेडी है। अब मैंने यहाँ पर पिस्ता क्रश लिया है। तो एक टेबलस्पून जितना पिस्ता क्रश ऐड करेंगे और आधी टीस्पून जितना इमर्जन ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो इमर्जन में एसेंस और कलर दोनों साथ में होते हैं। तो यहाँ पर हम क्रश ऐड नहीं करेंगे तो भी चलेगा, लेकिन क्रश ऐड करेंगे तो टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। और क्रश भी आपको बेकिंग मटेरियल मिलता हो, ऐसी कोई भी शॉप में आसानी से मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमारा पिस्ता फ्लेवर भी रेडी है। अब आज हम आइसक्रीम को बिना मोल्ड बनाने वाले हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर Oddy Ecobake पेपर लिया है और मेरे पास ऐसे कोई स्पेशल मोल्ड नहीं है तो मैंने यहाँ पर ग्लास का यूज़ किया है। तो ग्लास की साइज़ में हम इकोबेक पेपर को कट कर लेंगे और जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ, उसी तरह से हम इसे ग्लास में अरेंज करेंगे। और हमने जो तीनों फ्लेवर बनाए थे वो इसमें ऐड करेंगे। तो सेट होने के बाद हम आइसक्रीम को आसानी से निकाल पाएँगे। तो दोस्तों, अभी तक आपने Dharmis Kitchen को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि ऐसी ही आसान सी और परफेक्ट रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुँचे। और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर हमारे तीनों फ्लेवर के आइसक्रीम रेडी है। तो ऊपर का जो एक्स्ट्रा पेपर है इसे मैं थोड़ा सा कट कर लूँगी और इसे एयरटाइट कंटेनर में रख देंगे। लेकिन फिर भी ढक्कन बंद नहीं हो रहा था तो मैंने यहाँ पर जो एक्स्ट्रा पेपर है इसे हटा दिया है। अब इसे ढक्कन लगाकर छः से सात घंटों के लिए डीप फ्रीज में यानी कि फ्रीज़र में रखना होगा। तो सात घंटों के बाद मैंने यहाँ पर आइसक्रीम को निकाल लिया है। तो आप देख सकते हो कि हमारी आइसक्रीम बहुत ही अच्छे से सेट हो गई है। तो इसे हम हथेली के बीच में थोड़ा सा इस तरह से रगड़ेंगे और फिर इसे निकाल लेंगे। तो इकोबेक पेपर लगाया है तो हम आइसक्रीम को आसानी से निकाल पाएँगे। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पर सभी आइसक्रीम को निकाल लिया है और इसे कट करके भी देख लेंगे। तो देखकर ही लगता है ना दोस्तों कि हमारा आइसक्रीम बहुत ही अच्छा बना है और सच में दोस्तों ये बाज़ार से भी बहुत ही अच्छा बना है और इसमें फ्लेवर हमने जो ऐड किया है उसका भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आ रहा है। तो जितने भी क्रश आपके पास हो या एसेंस आपके पास हो, उतने ही अलग अलग फ्लेवर में आप ये आइसक्रीम बना सकते हो। तो बस आपको सिर्फ थोड़ा सा क्रश ऐड करना है या फिर एसेंस और कलर ऐड करना है, तो ये बाज़ार से भी अच्छी आइसक्रीम रेडी हो जाएगी। तो देखा ना दोस्तों, रोल कट आइसक्रीम वो भी अलग अलग फ्लेवर में बनाना कितना आसान है। तो आज की आसान सी रेसिपी आपको कैसी लगी वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं धर्मी फिर मिलूँगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।